हम अपने घर को सजाने के लिए कई तरह की तस्वीरें लगाते हैं, जो कई बार हमारे जीवन पर नकारात्मक प्रभाव डालती हैं। अगर आप वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में तस्वीर लगाएंगे तो इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बढ़ेगा और घर में खुशहाली आएगी। मानसार और वास्तुमंडल ग्रंथ के अनुसार घर को सजाने में अच्छी चित्रकारी के बारे में बताया गया है। इसके ही अनुसार घर में हंस की तस्वीर लगाने से पैसों की कमी नहीं होती है। तो हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसी ही तस्वीर के बारे में जिसको लगाने से घर में बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में देवी देवताओं के चित्र लगाने से सभी परेशानियां दूर होती हैं और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। फैमिली फ़ोटो या दूसरे फ़ोटोज़ घर में लगाना चाहिए, इससे घर में निगेटिविटी नहीं आती और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। घर में समुद्र किनारे दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर लगाने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार बढ़ता है। घर की बैठक में हंस की बड़ी सी तस्वीर लगाना अच्छा माना गया है, इससे घर में पैसों की कमी नहीं होती है। पहाड़ या उड़ते हुए पक्षी का चित्र लगा हो, ऐसे तस्वीरों से विचारों में सकारात्मकता आती है और आत्मविश्वास बढ़ता है। रसोई घर में फलों और सब्जियों के चित्र लगाने से घर में बरकत बनी रहती है। अब हम आपको कुछ ऐसी तस्वीरों के बारे में बताने जा रहे हैं जो अगर आप घर में लगाते हैं तो उससे बुरा प्रभाव पड़ता है। जैसे कि घर में शेर, बाघ, बंदर, सांप, गिद्ध, कौवा, उल्लू, भालू, सियार, सुअर या मगरमच्छ जैसे हिंसक जानवरों की तस्वीर लगाने से परिवार के लोगों का व्यवहार भी हिंसक हो जाता है। इससे परिवार में झगड़े होने लगते हैं। महाभारत या किसी युद्ध की तस्वीर लगाने से परिवार के लोगों में मतभेद और झगड़े बढ़ने की संभावना रहती है। घर में किसी भी समाधि या मकबरे की तस्वीर लगाने से मन में नकारात्मक भाव आने लगते हैं, जिससे आत्मबल कमजोर होने लगता है। डूबती या लहरों में डगमगाती हुई नाव का फोटो लगाने से परिवार में तनाव बढ़ता है और वास्तु दोष उत्पन्न होता है। बहते हुए पानी, झरना या फिर फव्वारे की तस्वीर लगाने से धन की काफ़ी फिजूल खर्ची होती है। इस तरह से आपने जाना कि आपको आपके घर में कौन सी तस्वीरें लगाना चाहिए और कौन सी तस्वीरें नहीं लगाना चाहिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे कि उनको भी इन सब चीज़ों के बारे में पता चल सके। फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। अगर अभी तक आपने Deshi Bhakti चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस मिलते रहें।